जातक कथा नंबर 240 कथा का जो सीरसक टाइटल है वो एक तरह से हम कह सकते हैं के क्रूर राजा या क्रूर साषक या निर्दई साषक निर्दई राजा मगर जातक कथा में जो आता है महा पिंगल जातक नंबर 240 एक राजा होता है कहानी के अनुसार जो बड़ा निर्दरी होता है बड़ा कठोर होता है उसे किसी से प्यार नहीं होता ना उसे अपनी पत्नी से प्यार है ना उसे अपने बेटे से ना बेटी से, ना प्रजा से ना रानी से, ना पटरानी से ना दरवारियों से ना जो उसके हाँ सेवा करते हैं उनसे जो नगर में पढ़ जा रहती है ना उनसे वो अपने हाथ में एक डंडा रखता है और आते जाते बिना बात के सबको डंडे मारता है एक द्वारपाल भी होता है उसको आठ डंडे रोज मारता है मिना बात के, खाम में खाँ, एमें, चूंकि वो कुरूर है, उसको उस कुरूरता में मज़ा आता है, उसको उसमें प्लैजर मिलता है, खुशी मिलती है, इसलिए वो ऐसा काम करता है, सारे लोग उससे परसान रहते हैं, मगर चूंकि वो राजा है, उसकी राजा की मानता है, इसलिए वो अपनी मानता में बद्ध हुए हैं और वो उसके जितने भी उसकी कुरूरतम काम हैं, निर्दे काम हैं, जो खराब काम हैं, दुष्ट काम हैं, उन सब को सहते रहते हैं। राजा सब पर हावी रहता है, मगर आप जानते हैं कि मिर्ट्यू सभी की मा हैं, मिर्ट्यू किसी को नहीं छोड़ती, वो सभी के उपर राज करती हैं, और एक दिन उस निर्दे ही राजा को मिर्ट्यू अपने साथ ले जाती हैं, राजा मर जाता हैं। जैसे ही राजा मरता है पूरे राज्ये के अंदर खुशी का महल हो जाता है लोग उत्समरार सूखरतेते हैं नए कपड़े पहनते हैं पठाके छोड़ते हैं मिठाईया बाढ़ते हैं चारों तरफ खुशी का महल होता है और उसकी अर्थी को बहुत खुशी के साथ गाजे बाजे के साथ नाच नाच के गागा के उसको समसान भूमी तक लेके जाते हैं खूब जोस में लोग होते हैं और बड़े जोस में खूब सारे प्रिड़ लाते हैं एक अर्थी को जलाने के लिए अगर चार कुंटर लकडी की जिरूत है तो वो चालिस कुंटर लकडी पचास कुंटर लकडी लेके आते हैं प्रिड़ काट काट के जमीन साथ साफ करते हैं घड़ो घी लेके आते हैं एक छोटा सा घी बहुत होता है एक मटका मगर वो कैई सो मटके घी लेके आते हैं इतने खुश हैं वहाँ बहुत बड़े चिता बनाते हैं और राजा को उस पे लिड़िटा के गड़ो घी डालके उसको फूंक देते हैं उसको फूंकने के बाद में फिर जो उसका बेटा होता है क्योंकि राजा अधम ही होता है अधम पे चलता है जो अनुचित कारवाई है उसके चलता है अनुचित तरीके से वो सप्ता पे काविज दे जाता है इसलिए उसके मरने के दुख को बुलाने के लिए उसका जो बेटा है वो सधम वाला है वो उचित कारे करता है तो उसको अभी शेक करते हैं उसका राज्य का तलग करते हैं तो पूरे दर्वार में बहुत सारी खुशिया मनाई जाती है वो जो दौरपाल था, जिसको रोज राजा आर्षडने माता था वो दौरपे खड़े हो के, बहुत जोजोड सर रोने लगता है बड़ा चीक-चीकर होता है, बड़ी रुंदन कर के सुर में रोता है तो जो राजा होता है, वो उसके पास जाता है जो बनने वाला राजा है वो कहता है कि तुम्हें क्या खुशी नहीं है राजा के मनने से इतना निर्दई राजा मर गया तुम्हें लगता है कि क्या उसने तुम्हारे साथ कुछ अच्छा किया था जो तुम्हें उसके जाने का दुख हो रहा है तो कहता है कि नहीं वो तो मुझे रोज आज डंडे मारता था मैं तो इसलिए रो रहा हूँ कि वो अगर वो उपर जाएगा वहाँ अगर यम्राज होगा और यम्राज से को फिर डंडे मारेगा कहीं ऐसा ना हो कि यम्राज उसे गुस्से में फिर बापिस यहां भेज दे और वो फिर राजा बन जाए और फिर वो मुझे आठ डड़े दोल मारे तो राजा उससे कहता है कि पूरे देस ने पूरे राजा ने उसको कई गुना लकडी में और कई गुना तेल में फूका है कि उसका अंस्वी ना बचे वो जगे पूरी तरह साफ कर दिये कि उसका अंस्वी ना बचे ये एक पिर्तिक आत्मक किया हुआ है ताकि लोगों के मन से भे निकल जाए कि अब इसका यहां कुछ भी नहीं है उसकी सारी निशानिया मिटा दी गई है उसके सारे पिशलिस्त की हुए काम बुछा दिये गए है अब उसका नाम लेवा भी यहां नहीं रहेगा फिर भी तुम इतना समझ लो कि बौध जो पद्दती है जो बौध टैक्टिक है जो भगवान बुद्ध ने टैक्टिक दी है उसके अनुसार अगर कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा क्रूर हो और बहुत ज़्यादा दुए स्पून काम करे बहुत ज़्यादा दुष्टता वाले काम करे तो उसे मनुस्य से योनी के अंदर उसका जनम नहीं होता वो मनुस्य से योनी में नहीं आता वो या तो अवीची नरक में जहेगा जहां से बाप पिसाना बहुत नामुम्किन है उसको अब शरीर प्राप नहीं होगा या वो कहीं बहुत चोटा मोटा सा कोई कीट पतंगा जानवर बनके रहेगा या कहीं किसी सड़ी-कड़ी नाली का किसी बेकाशी जगे का कोई कीड़ा बनके रहेगा और वो हजजारों साल तक अवीची नरक में लाखों साल तक रहेगा मनुस्य योनी में मनुस्य का जनमा वो नहीं ले सकता इसलिए आप बेफिकर होके रहो बिना भैके रहो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है यह सुनकर जो द्वारपाल है वो खुश होता है सारा भै भूल जाता है और राज्य की सेवा में लग जाता है इस कहानी का जो महा पिंगल जातक नंबर 204 है इस कहानी का जो पेड़ा है और जो इसकी जानकारी है जो इसकी सिक्षा है वो यही है कि भगनवान बुद्ध की जो सिक्षा है और जो प्रतित्य समुत्पाद या प्रतित्य समुत्पाद का जो नियम है उसके अनुसार मनुस्य का जो शरीर है उसके अंदर जो सौफ्टेर आता है या जो मन आता है अगर वो बहुत गलत काम करता है और सब को दुख पहुँचाता है तो उसका वर्जन छोटा हो जाता है फिर वो मनुस्य योनी के लायक नहीं रहता और मनुस्य नहीं बनता चुकि उसने निवान प्राप्त किया नहीं इसलिए वो यहां री साइकल में यानि कि अगले जनम में अगले जनम में उसका वर्जन आता रहेगा और वो जो वर्जन उसका है वो डिमोट हो जाएगा छोटा हो जाएगा और छोटा वर्जन छोटे सरीरी में फिट होता है ये उनकी थोरी है जो scientific थोरी है इसी कारण जो दुष्ट लोग होते हैं वो दुवारा मनुष्य योनी में नहीं आते धन्यवाद ऐसा ही भगवान बुद ने बताया है प्रली में जोग्याद जब बताया है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो